आप कह दें।
पानी के लिए बहुत दिक्कत है, रोड वोड पर से भर भर ले आते
हाँ, गंदगी है यहाँ पे, साफ सफाई।
ये अपने हाथ से अपने हाथ से साफ करता हूँ, कौन सा आता है साफ करना। विधायक कहता है हमें कोई मतलब नहीं।
में घूमते हैं बहुत ज़्यादा नशेड़ी, बोलो तो फिर वो उसी से दुश्मनी निकालने लगते हैं, इसीलिए डर से कोई बोलता नहीं है।
हम्म
दो दो तीन तीन दिन पे आता है, हफ्ते में दो बार आता है टैंकर, उसी का पीने का पानी भरते हैं।
हफ्ते में दो बार आता है, रोज भी नहीं आता।
हाँ, नहीं आता है रोज।
वोट लेने के लिए आते हैं तो लोग बड़े बड़े वादे करते हैं, कहते
वादे वादे करते हैं कि हाँ आ जाएगी, छः महीने में पाइपलाइन आ जाएगी, साल भर में आ जाएगी, लेकिन कुछ नहीं होती।
ये क्या किन किन चीजों की दिक्कत होती है?
पानी की व्यवस्था नहीं है, कोई चीज़ की भी व्यवस्था नहीं है, ना गली साफ़ करने ना नली साफ़ करने कोई।
अब क्या करें, नहीं वोट नहीं देंगे तो वोट कटेगा हमारा। अब कर।
क्या पानी गलती से खत्म हो गया तो उस दिन क्या करते?
बस स्टैंड जाते हैं लाने के लिए, शाहबाद।
कितनी दूर है यहाँ? आप अगर देखेंगे तो यहाँ से वहाँ तक, और ये जिस गली की मैं बात कर रही थी, ये जो नाली है ये साक्षी के घर के पीछे तक भी जाती है, और ये स्थिति है यहाँ के लोगों की। नमस्कार, मैं शिखा, आप सभी का JANHit AWAZ में स्वागत है। अभी मैं दिल्ली के शाहबाद डेयरी में मौजूद हूँ। यहाँ पे तमाम मीडिया वाले, तमाम दल वाले यहाँ पे आ रहे हैं। सबने साक्षी पे जो रिपोर्टिंग की है, जो आश्वासन दिया उनके पिता को, लेकिन जब मैं यहाँ पे आई तो इसके अलावा भी कई सारी चीज़ें हैं जिस पे ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये देखिए, जहाँ पे झुग्गी वहीं पे मकान का जो नारा है वो सक्सेसफुल नहीं हुआ है। वहाँ जहाँ झुग्गी है वहाँ झुग्गी ही है, वहाँ पे और कुछ बदलाव नहीं हुआ है। आपको हम पानी की कमी से लेके गंदगी, रोड, वो सारी तमाम चीज़ें दिखाएंगे जो नेशनल टेलीविज़न पे नहीं दिखता है, जिस पे कोई नेता, कोई मंत्री, कोई विधायक बात करने से डरता है। यहाँ पे देखेंगे आप तमाम महिलाएं हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। क्या क्या परेशानी होती है यहाँ पे? पानियों की दिक्कत है, पानियों की दिक्कत है। सरकार तो कहती है कि हर घर जल है, जहाँ पे झुग्गी वहीं पे मकान, रास्ते अच्छे हैं, साफ सफाई है।
कहने दो।
क्या कुछ कहेंगे आप? क्या किन किन चीज़ों की दिक्कत होती है? सुना है हमने पानियों की बहुत दिक्कत है यहाँ पे।
पानी की तो दिक्कत है।
तो जब मांग मांगने के लिए आते हैं, वोट मांगने के लिए, तो उनसे क्यों नहीं कहती हैं?
उस घड़ी तो वो बोलते हैं कि मैं पानी कर दूँगा, पाइप गला दूँगा।
भारी पड़ जाए, अभी दस बरसात दो बुनी पड़ जाए तो निकलने के बाद भी भारी पड़ जाए। हाँ, पानी के लिए बहुत दिक्कत है, रोड वोड पर से भर भर ले आते हैं।
यानी कि आप कह रहे हाँ हम्म तो इस झुग्गी में आप देखेंगे ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन रहने के हिसाब से लोग, ये जो आप ब्लू कलर का इसी कंटेनर में आप लोग पानी भर के रखती हैं, तो पानी कैसे आता है, कहाँ से आता है?
हाँ हाँ बेटा, हाँ बेटा, हाँ। और साइकिल से ढो ढो रहते हैं, अथी टाप पे साहब से टैंकर से आता है।
इससे ढो के लाते हैं।
हाँ,
और जिसके घर में आप महिलाएं भी जाती हैं लाने,
नहीं महिला जिसके आदमी नहीं रहते बेटा उसके लिए आना पड़ेगा। आपसे दूसरे दिन से कितना दिन कोई मांग के देगा।
साइकिल से लाते हैं पानी।
साइकिल से ले आते हैं, टंकर भी आ जाता है।
यहाँ टैंकर कभी कभी आता है या रोजाना?
हाँ हाँ, अब ये लोग इधर, मैं मेरा इधर घर है।
अच्छा, तो सब एरिया में टैंकर
हाँ, मेरा इधर
नहीं आता है, दो दो तीन तीन दिन पे आता है, हफ्ते में दो बार आता है टैंकर, उसी का पीने का पानी भरते हैं।
हफ्ते में दो बार आता है, रोज भी नहीं आता।
हाँ, नहीं आता है रोज,
हमारे लोग और आता नहीं।
तो इतनी गर्मी में तो पानी की खपत ज्यादा होती होगी,
बहुत ज़्यादा होती है, बस पीने का भर लेते हैं, बाकी काम खारा पानी लगा रखा है उससे कभी किसी से नलके से ले आते हैं नहाने धोने के लिए, बाकी यही पीते हैं हम लोग।
तो पानी गंदा नहीं होता? कितने दिनों तक स्टोर करके रखती है पानी?
पानी बस रखते हैं ऐसी, अब क्या करें, मजबूरी, कहाँ से लेके आए हम। अब घर में
तो जब वोट लेने के लिए आते हैं तो लोग बड़े बड़े वादे करते हैं, कहते
वादे वादे करते हैं कि हाँ आ जाएगी, छः महीने में पाइपलाइन आ जाएगी, साल भर में आ जाएगी, लेकिन कुछ नहीं होती।
हम्म क्या किस जाति से हैं आप?
वोट इलेक्शन हो जाते हैं फिर वही हाल हो जाता है।
O B C, S C, S T?
ऐसी है।
S C हैं, शेड्यूल कास्ट हैं इनका। और ये तमाम लोग, ज्यादातर लोग इधर दलित ही हैं, है ना? और इनकी ये हालत है जहाँ पे लोग कहते हैं हम बहुजनों की, दलितों की बात करते हैं, हम बहुजन के सरकार हैं, हम दलितों के सरकार हैं, लेकिन वहाँ पे ये हाल है। और बिजली उजली सही से रह रहा है, फ्री मिल रहा है बिजली?
हाँ, लाइट तो मिल रही है यहाँ पे, लाइट तो है फ्री दो सौ यूनिट।
हम्म और ये जो रास्ते रास्ते गंदे पड़े हाँ आगे,
रास्ते ये देख लो आप, यहाँ झाड़ू लगाने वाला कोई नहीं आता है, नालियाँ बनी है, जब इलेक्शन आते हैं तब भेजते हैं, एक दो दिन आते हैं फिर उसके बाद आते ही नहीं है। कंप्लेन कर करके छः छः महीने बीत जाते हैं। जब हम लोग हाथ से नालियाँ साफ करते हैं सारी लेडीज़ें मिलके, तब आते हैं यहाँ पे साफ करने के लिए, वो भी कूड़ा निकाल के रख जाते हैं, वो कूड़ा उठाने नहीं आते, हम उठा के फेंकते हैं उन कूड़ों को।
हाँ हम्म आपको अगर हम लोग दिखाना चाहेंगे, खाली अभी तो बहुत ज़्यादा भीड़ है, लेकिन आपको दिखाते कि साक्षी के घर के पीछे, ये घर का पीछे है, अगर हम लोग चल के देख सकते हैं, अगर कैमरा पर्सन को हम बोलते हैं एक बार लेके चलेंगे, ये घर के पीछे एक नाली सी बह रही है और इस नाली में वो तमाम गंदे गंदगी रखी हुई है। आपको हम एक बार दिखाएंगे, ये शायद बाथरूम का एरिया है और इधर साक्षी का जहाँ पे घर है उससे पीछे का ये नज़ारा है। आपको कैमरा पर्सन दिखाएंगे कि किस तरीके से हालत हो गई है। कैमरा पर्सन आपको ऊपर से दिखाएंगे कि किस तरीके से ये लोग यहाँ पे रहते हैं, जहाँ पे वादे किए जाते हैं कि जहाँ पे झुग्गी वहीं पे मकान। और ये जो है, ये जो आपको कैमरा पर्सन दिखा रहे हैं, ये एक नदी के तरह बना हुआ है साक्षी के घर से पीछे से। और भी हम लोगों से बात करेंगे कि कितना मुश्किल होता होगा उनको यहाँ पे रहना, कि जब इतनी गंदगी है, पानी की दिक्कत है यहाँ पे, और जो है सड़कें सही से नहीं बनी हुई हैं, और यहाँ पे नशा, और एक जब हम लोग यहाँ पे आए तो नशे की बात की जा रही है कि लोग तमाम जो नौजवान हैं वो नशे की आदी हैं।
हम महिलाओं से ये भी बात करेंगे कि यहाँ पे नशे की बात हमने सुनी है कि नशा कर रहे हैं लोग।
नशा बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा लोग बाग करते भी हैं, गलियों में घूमते हैं बहुत ज़्यादा नशेड़ी।
हाँ, सा हम्म
बोलो तो फिर वो उसी से दुश्मनी निकालने लगते हैं, इसीलिए डर से कोई बोलता नहीं है।
एक्शन, पुलिस एक्शन नहीं लेती है।
पुलिस एक्शन क्या लेगी, जब हो जाता है कांड पुलिस को बुलाओ तो तब पुलिस आती है, जब तो हो चुका होता है।
हम्म
अगर यहाँ पे कोई अगर गार्ड हो या राउंड पे कोई पुलिस घूमे तो थोड़ी सेफ्टी भी रहती है।
तो कहीं ना कहीं आप लोग को लग रहा है कि साक्षी की जो हत्या हुई है उसके पीछे कहीं ना कहीं एक तरीके से नशा भी है।
हाँ, नशा भी हो सकता है, लेकिन इसके बारे में मुझे ज़्यादा नहीं पता, मैं गांव गई हुई थी।
हम्म बहुत सारे लोग सवाल उठा रहे हैं कि उस वक्त जो यहाँ पे जो तमाम युवा हैं वो नशे की आदी हैं। हम और भी महिलाओं से बात करेंगे, किन किन दिक्कतों की परेशानी होती है आप लोगों को? हाँ, क्या क्या चीज बोल रही है, हर चीज की दिक्कत होती है, क्या किन किन चीजों की दिक्कत होती है?
हर पानी की व्यवस्था नहीं है, कोई चीज़ की भी व्यवस्था नहीं है, ना गली साफ करने ना नली साफ करने, कोई चीज़ कोई।
तो वोट भी तो देती हैं, वोट ऐसे लोग को दीजिए जो आपके लिए काम करे।
वोट लेने के लिए तो वोट जब इलेक्शन आ जाएगा तो जब तो नेता बार बार भेजेंगे कि ये झाड़ू लगेगा या तो लगेगा, सब कुछ लगेगा।
हाँ हाँ
और इलेक्शन ख़त्म होते ही कहेंगे ये एरिया हमारे में नहीं पड़ता है। इलेक्शन के समय में एरिया पड़ता है।
हम्म यहाँ के विधायक का क्या नाम है?
यहाँ के विधायक के नाम है जय भगवान।
जय भगवान। जय भगवान यहाँ के विधायक हैं, और वो जब वोट मांगने आए होंगे कभी तो क्या क्या कहा उन्होंने?
हर बार आते हैं
तो आप लोगों ने नहीं बोला कि आप वोट मांगने के लिए आ रहे हैं लेकिन रोडों की हालत देखिए?
वहाँ, कहा कहते हैं आप इलेक्शन दो, उसके बाद तो अब अथू होगा, उसके बाद तो फिर कौन अथू करता है, उसके बाद कोई नहीं पूछता है झुग्गी झोपड़ी वाले को।
हम्म
इलेक्शन होता है ना तो विधायक सामने गली से निकलता है, जब इलेक्शन खत्म हो जाते हैं ना तो विधायक नहीं, फिर उनके नेता रहते हैं, वो कहते हैं बाद में होगा, अभी नहीं, कल होगा तो परसों होगा, तो अब कल आना, ऐसे ऐसे रिपोर्ट लिखवाने के लिए ऐसे बोलते हैं, कंप्लेन करने के लिए।
क्यों बेवकूफ बन रही है जनता यहाँ की, क्यों बेवकूफ बन रहे हैं? बार बार आप लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है।
अब क्या करें, नहीं वोट नहीं देंगे तो वोट कटेगा हमारा, अब कर क्या सकते हैं हम लोग।
हम्म
देते हैं तो कहेंगे कि हाँ हो जाएगा, छः महीने में पाइपलाइन आने वाली है, अभी तो दिलासा दे रखा, अभी तक तो आई नहीं है।
हाँ, तो जो भी लोग आपने नशे की बात कही तो आपने कंप्लेन किया पुलिस से कि हमारे इधर बहुत ज़्यादा नशा मिल रहा है या फिर लोग बाग?
यहाँ पे जितनी भी कंप्लेन जाती हैं कुछ भी है तो पुलिस को तो खुद ही दिखता होगा कि ये नशे में है बंदा, तो हम क्या बोलें उसके आगे, पुलिस को भी तो दिखता है।
हम्म हम्म
फिर हम अपने मुंह से कैसे बोले, हम दुश्मनी तो ले नहीं सकते। अगर अभी कोई लड़का जा रहा है, कोई पी के जा रहा है, कुछ भी है, तो उससे हम बोल रहे कि भाई तू ऐसे क्यों कर रहा है, वो हमारे ही दुश्मनी बना लेगा हमारे से, इसलिए हम नहीं बोल सकते।
हम्म इतने बड़े बड़े चैनल वाले आए थे, बड़े बड़े मीडिया वाले, किसी ने ये सारी चीज़ें दिखाई हैं चैनलों पे?
अब ये मुझे नहीं पता है।
हम्म तो आपको एक बार हम वो तस्वीर दिखाएंगे जहां पे लगभग आधे घुटने तक पानी है, एक एक हाथ तक रोड धंसा हुआ है और ज़मीनों में उसमें पानी भरी हुई है। लोगों को आने जाने में कितनी दिक्कतें हो रही हैं। हम आप लोगों को वो सारी, ये जो आप ब्लू कलर के कंटेनर देख रहे हैं यहाँ से वहाँ तक, आपको और भी आगे दिखेंगे, इसमें ये लोग पानी जो है स्टोर करके रखते हैं। कैसे पानी कैसे पीती हैं?
टैंकर का, टैंकी का।
टैंकर का।
हाँ।
तो टैंकर आता है रोज?
नहीं, एक दो दिन बीच बीच करके आता है।
इतनी गर्मियों में कितने कितना ये ब्लू कलर का डब्बा रखना होता है आपको?
तीन चार रखते हैं, दो दिन चल जाए, दो दिन के बाद टैंकर आता है।
हम्म इतनी। और जिस दिन टैंकर नहीं आता है और पानी गलती से खत्म हो गया तो उस दिन क्या करते?
बस स्टैंड जाते हैं लाने के लिए, शाहबाद साइकिल से।
कितनी दूर है यहाँ? इतनी गर्मी में साइकिल से पानी लाने के लिए जाते?
हाँ, क्या करेंगे, लाना पड़ेगा, पानी नहीं आता ना इसी चक्कर से।
चलिए ये देखिए यहाँ पे ये हालत है, और वो भी दिल्ली जैसे शहर की राजधानी जिसको कहा जाता है, दिल्ली की ये हालत है, जहाँ पे KEJRIWAL सरकार कहती है जहाँ पे झुग्गी वहीं पे मकान, साफ सफाई, जल, बिजली। और हम आपको एक जो है रास्ते दिखाएंगे यहाँ पे। ये देखो, इन्होंने, इनसे हम बात करेंगे, ये कुछ बोल रहे थे। इतनी गंदगी है यहाँ पे, साफ सफाई,
ये अपने हाथ से अपने हाथ से साफ करता हूँ, कौन सा आता है साफ करना।
रोड भी खराब है।
ये सब पब्लिक ही देख रही रोड खराब है कि नहीं।
हम्म तो आप अपने विधायक से नहीं बोलते?
पानी तो मिल नहीं रहा था कट। विधायक कहता हमें कोई मतलब नहीं है,
जय भगवान नाम है विधायक का।
वो कहता हमें कोई मतलब ही नहीं है।
क्यों वोट मांगने आ, कुछ नहीं है, वोट मांगने आते हो सब।
बस अब जी जीत गया ना, अब कोई मतलब नहीं उसको। हम्म
अच्छा, तो अगली बार भी वोट उन्हीं को देंगे,
मैं क्यों दूंगा, मैं तो CONGRESS को दूंगा।
CONGRESS को देंगे? अगली बार किसको वोट देंगे? इतनी
जो।
मैं भाई पुराने बंदे को दूंगा, CONGRESS को ही।
दिक्कतें हो रही हैं आप लोगों को, CONGRESS को देंगे। देखिए,
जय भगवान कहता है मैं सावा डेरी से जीता नहीं, पलातपुर बड़वाला से जीता हूँ, सब कहता है वो तो।
हाँ, तो उस डेयरी के लिए काम कर रहा है?
हाँ
कहाँ के लिए बोला आपने?
ना, यहाँ के लिए
नहीं, कहाँ से जीतते हैं वो?
पलातपुर बरवाला से।
प्रहलादपुर।
हाँ, वहीं का काम ज़्यादा हो रहा है।
प्रहलादपुर में यही हालत है कि ठीक ठाक है हालत?
ठीक ठाक है हल।
अच्छा, तो वहाँ पे कौन से जाति के लोग रहते हैं?
कॉलोनी है बिल्कुल।
S C, S T, O B C,
बड़ी बड़ी पार्टी रहते हैं जाट।
बड़ी बड़ी पार्टियां रहती है वहाँ पे, जाट वगैरह।
हाँ,
हाँ, गाँव है वो।
हाँ, तो आप लोगों की क्या जाति है? S C, S T, O B C क्या है आप?
इतना तो नहीं पता अभी।
सब हैं, चमार हैं, धानुक हैं, धोबी हैं, कहार हैं, सब जात है इसमें।
हाँ, ये देखिए, ये है हालत। इन्होंने कहा प्रहलादपुर में काम करते हैं क्योंकि वहाँ पे बड़े बड़े लोग रहते हैं, बड़े बड़े जो हैं जाति के लोग रहते हैं। ये लोग जो है यहाँ पे S C, S T, O B C यानी कि चमार जाति, जो मुसहर, ये सारे लोग। ये देखिए एक लाइन से आपको एक बार और कैमरा पर्सन आपको तस्वीर दिखाएंगे कि किस तरीके से ये जो ब्लू कलर की जो टंकी रखी हुई है, इसी में ये लोग पानी स्टोर करके रखते हैं और ना जाने दो से चार दिनों तक इसी पानी से चलाते हैं। आपको ये रास्ते हम दिखाएंगे कि किस तरीके से ये गंदगी है और आगे कैमरा पर्सन आपको दिखाएंगे कि वो रास्ता जो है जहाँ से एक गाड़ी भी सही से नहीं निकल पाएगी। ये देखिए कितनी गंदगी है यहाँ पे। यहाँ के हम तमाम लोगों से बात करेंगे।
आप लोग यहीं रहते हैं?
नहीं मैडम, मैं तो उधर रहता।
यहीं पे रहते हैं आप लोग? इस, इसी क्षेत्र में आते हैं ना आप लोग, शाहबाद डेयरी?
मैं भी नहीं रहता यहाँ पर। ना ना, मैं तो मैं तो अट्ठाईस में रहता हूँ जी।
आप यहाँ रहते हैं?
नहीं, हम हम तो देखने आए हैं।
अच्छा, ये लोग यहाँ पे देखने के लिए आए हैं। हालांकि आप देख सकते हैं ये रास्ते की हालत, और ये एक और गड्ढा आपको दिखाएंगे, इसके ऊपर से एक पुल बना हुआ है। और ये है दिल्ली की असली तस्वीर, जहाँ पे लोग कहते हैं जहाँ पे झुग्गी वहीं पे मकान, गंदगी, जल, बिजली, फला फला जैसे सरकार जो है दावे करती है। लेकिन <clears throat> आप अगर देखेंगे तो यहाँ से वहाँ तक, और ये जिस गली की मैं बात कर रही थी, ये जो नाली है ये साक्षी के घर के पीछे तक भी जाती है। और ये स्थिति है यहाँ के लोगों की, इस तरीके से लोग रहते हैं। आप लोग बताइए कि जब सरकारें वोट लेने के लिए आती हैं तो कहती हैं दिल्ली में हमने मेट्रो बना दिया, हमने सफाई करवा दी, हमने झुग्गी को मकान में तब्दील कर दिया, लेकिन असली वास्तविकता ये है। आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर।